विवाद में एक व्यक्ति की मौत के खबर आ रही है वहीं दो लोग खायल बताए ज़ा रहे है फिलाल पीडित की तहरीर पर पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है छे लोगों के खिलाफ फिलाल मुकदमा दर्ज कर लिया गया है खुजेरी थाना के पास के कसुमा पुर का ये पूरा मामला इस वक्त हम आपको बल्या से बता रहे हैं जहां पर शादी समारों में मामूले विवाद में जब कर मार पीच की वारदात सामने आई है जहां पर दीजे पर डांस देखने के दौरान विवाद छिड़ गया आपको बता दे कि इस विवाद के चलते एक व्यक्ति की मौत हो गई है वहीं दो लोग खायल बताया जा रहा ह चलते जम कर मार पीच की गई है जिसमें एक व्यक्ति की मौत की ख़वर सामने आई है वहीं दो लोग खायल बताए जो रहे हैं फिलाल पुलिस ने शब्खों कबसे में लेकर पोस्ट मौटम के लिए भेज दिया है इसी बीच मिर्जापुर से बड़ी कबर जहां सपा कार्याले में मनाया गया जशन जहां अखिलेश यादव और डिम्पल यादव की शादी के 23 साल पूरे होने के खुशी में आज केक काटा गया है शादी की सालगिरा की शुप कामनाय भी तंपती को दी गई है बाती कार्याले लोहिया ट्रस्ट में केक काट कर जशन बनाया गया है तो मिर्जापुर से खबर बता रहे हैं सपा कार्याले में जशन मनाया गया है सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव और डिम्पल यादव की शादी के 23 वी वर्ष काट के अफसर पर कार्याले में केक काटा गया मिर्जापुर से खबर इस वक्त हम आपको बता रहे हैं जहां पर सपा कार्याले में आज जशन का महौल देखने को मिला है आपको बता दे कि अखिलेश यादव और डिम्पल यादव की शादी के 23 वर्ष पूरे हो चुके है जिसके अफसर पर 23 सालगिरा के मौके पर केक काट कर ये जशन मनाया गया शादी के सालगिरा के दंपती को शुक कामनाई भी दी गई है पार्टी कार्याले लोहिया ट्रस्ट में केक काट कर इस वर्ष काट को मनाया गया है चारव कर देख सकते हैं किस और स्कार यादे और पूसर ने सालगिरा के कर देंपको शुक काट को मनाया गया है गलेश यादम स्कीस अफसर यादम उर्ष कार्यालो स्पार्य कठ को शुक काट कर आज जशन मनाया है आपको बता दे कि ये खास अफसर था खिलेश यादव और टिंबल यादव की शादी की सालगिरा का आपको बता दे की सपा सुप्रीमों की 23 सालगिरा के मौके मराज के काटकर सपा कार्याले में जश्ट मराए गया